आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में deled entrance exam 2023 के लिए जीके के सेट एट को देखने वाले हैं, जिसमें महत्वपूर्ण 20 प्रश्नों को करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप सभी लोगों से निवेदन है, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। साथ ही साथ इससे पहले हमने सेट सेवन तक जो है पूरी तरह से वीडियो कंप्लीट किया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ आप वीडियो को प्लेलिस्ट में जाकर जो है देखिएगा। साथ ही साथ आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि ये 20 नंबर से जो है आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। अगर आपके 15 प्लस स्कोर है तो आपकी तैयारी बेहतर है, नहीं तो आपको और मेहनत करने की ज़रूरत है। तो चलते हैं प्रश्न के ऊपर। सबसे पहले प्रश्न के ऊपर जाने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल पर नए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो चलते हैं प्रश्न के ऊपर। यहाँ पर आपका पहला प्रश्न है कि चार मीनार का निर्माण किसने कराया? पहला प्रश्न क्या है? चार मीनार का निर्माण किसने कराया? ऑप्शन यहाँ पर है हैदर अली, टीपू सुल्तान, कुतुब, कुली कुतुब शाह और औरंगजेब। बताइए किसने करवाया? तो देखिए, चार मीनार जो है आपका हैदराबाद में स्थित है और इसका निर्माण जो है कुली कुतुब शाह ने करवाया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। समझ गए? अगला यहाँ पर प्रश्न आपका दो नंबर है कि निम्नलिखित में से गुरुदेव किसका उपनाम है? जैसे कि गुरुदेव के नाम से जो है किसे जाना जाता है, वही आपको बताना है। यहाँ पर ऑप्शन आपका है अरविंद घोष, बंकिम चंद्र चटर्जी, रविंद्रनाथ टैगोर, लाला लाजपत राय। बताइए कि गुरुदेव के नाम से जो है किसे जाना जाता है? तो मैं आपको बता दूं कि रविंद्रनाथ टैगोर जी को जो है गुरुदेव के नाम से जाना जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। समझ रहे हैं? अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपका अगला प्रश्न यहाँ पर है कि थर्ड नंबर, फूलों की घाटी या फूलों का राज्य जो है किसे कहा जाता है? फूलों का राज्य जो है कहा जाता है, बताइए किस राज्य को? यहाँ पर ऑप्शन है आपका केरल, तमिलनाडु, उत्तराखंड, कर्नाटक। बताइए आप सभी लोग कि फूलों की घाटी या फूलों का राज्य जो है किसे कहा जाता है, किस राज्य को कहा जाता है? तो मैं आपको बता दूं कि फूलों का राज्य जो है उत्तराखंड को कहा जाता है। समझ गए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। आप सभी लोगों से निवेदन है, वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। साथ ही साथ चैनल पर डेली बेसिस पर आपको क्लास मिलते हैं सभी चीज़ों का, तो प्रैक्टिस कीजिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर ऊपर बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर आपका चार जो है बोल रहा है कि पांच नदियों का राज्य जो है किसे कहा जाता है? बताइए।
पांच नदियों का राज्य जो है किसे कहा जाता है? यहाँ पर ऑप्शन है आपका पंजाब, बिहार, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। बताएं किसे कहा जाता है पांच नदियों का राज्य। पांच नदियों का संगम जो है वहां पर होता है तो वह जो होता है पंजाब को कहा जाता है। समझ गए, पांच नदियों का राज्य जो है पंजाब राज्य को कहा जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। समझ गए। अगला यहाँ प्रश्न आपका है कि भारत में कुल कितने अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं? बताइए, भारत में कुल कितने अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं? यहाँ पर ऑप्शन है अठारह, चौंतीस, अट्ठाईस, पच्चीस। बताइए कितने हैं? तो मैं आपको बता दूं कि भारत में कुल जो है चौंतीस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं। समझ गए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। टोटल चौंतीस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं। समझ गए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पर देखिए काफी इंपॉर्टेंट है कि भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? बताइए, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न। यहाँ पर ऑप्शन देखिए उन्नीस सौ बत्तीस, उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ बयालीस और यहाँ पर उन्नीस सौ इक्कीस। बताइए भारत छोड़ो आंदोलन जो है कब मतलब प्रारंभ हुआ? तो यहाँ आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में जो है भारत छोड़ो आंदोलन जो है प्रारंभ हुआ। समझ गए, चंद्रशेखर आजाद, डॉक्टर चंद्रशेखर आजाद के अगुवाई में, चंद्रशेखर आजाद। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए, पटना में स्थित गोलघर का निर्माण कब किया गया? काफी इंपॉर्टेंट है। आप सभी लोग अगर इतिहास को पढ़े होंगे तो आपको मालूम है कि गोलघर का निर्माण जो है अनाजों को सुरक्षित रखने के लिए किया गया था। और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा गया था कि पटना में स्थित गोलघर का निर्माण जो है कब किया गया था। यहाँ पर ऑप्शन है आपका सत्रह सौ चौरासी, सत्रह सौ छियासी, सत्रह अठारह सौ छप्पन और उन्नीस सौ पचासी। बताइए, तो पटना में स्थित गोलघर का निर्माण जो है सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में किया गया था। कब किया गया था? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में जो है शुरू किया गया था। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगर आपसे पूछे कि कब बनकर तैयार हुआ था तो सत्रह सौ छियासी ईस्वी में, दो साल लगे थे बनकर तैयार हो गए थे। तो ये हो जाएगा बनकर तैयार होने वाले में, और शुरू हुआ था तो इसका सत्रह सौ चौरासी में। समझ गए। और बनकर तैयार हो गए कब? सत्रह सौ छियासी में। समझ गए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए, अगला प्रश्न यहाँ पर आपका है कि निम्न में से कौन सी भाषा जो है संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लेखित नहीं है? बताइए, जो हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची है उसमें टोटल जो है बाईस भाषाओं का जो है शामिल किया गया है। तो आपको उसमें से बताना है कि कौन सी भाषा का जो है शामिल नहीं किया गया है। यहाँ पर ऑप्शन है आपका हिंदी, अंग्रेजी, सिंधी, नेपाली। बताइए कौन सी वो भाषा है जिसको संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लिखित नहीं किया गया है? तो मैं आपको बता दूं कि वह भाषा आपका अंग्रेजी है, जिसको जो है संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लेखित नहीं किया गया है। बाकी आपका हिंदी, सिंधी, नेपाली, बोडो, बांग्ला, ये सब भाषा को जो है उसमें शामिल किया गया हुआ है। अगला यहाँ प्रश्न आपका नाइन नंबर है देख लीजिए नाइन नंबर प्रश्न क्या बोल रहा है कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दास कैपिटल के लेखक कौन है? बताइए। यहाँ पर ऑप्शन है कार्ल मार्क्स, विष्णु शर्मा, नारायण पंडित, भरत मुनि। बताइए, Karl Marx, Vishnu Sharma, Narayan Pandit, Bharat Muni, Das Kapital के लेखक कौन है? तो मैं आपको बता दूं कि दास कैपिटल के जो लेखक हैं वो आपके कार्ल मार्क्स हैं। समझ गए, कार्ल मार्क्स जो कि जर्मनी के निवासी है, याद रखिएगा। अगला यहाँ प्रश्न आपका है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि मृत्युओं का टीला के नाम से किसे जाना जाता है? यह जो है आपका सिंधु सभ्यता से रिलेटेड है कि मृत्युओं की टीला के नाम से किसे जाना जाता है। यहाँ पर आपका है हड़प्पा, फिर यहाँ पर है सिंधु, फिर यहाँ पर है चंद्राहो, फिर यहाँ पर है मोहनजोदड़ो। बताइए मृत्युओं की टीला के नाम से किसे जाना जाता है? तो मैं आपको बता दूं कि मृत्युओं के टीला के नाम से मोहनजोदड़ो को जाना जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन आपका डी। समझ रहे हैं, इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, मृत्युओं के टीला के नाम से मोहनजोदड़ो को जाना जाता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं तो यहाँ देखिए अगला प्रश्न आपका यहाँ पर ग्यारह नंबर है कि भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई, मतलब कि बीजेपी की, समझ गए, कब हुआ बताइए। बीजेपी जो आपका भारतीय जनता पार्टी की स्थापना है वो कब हुआ? तो मैं आपको बता दूं कि 1980 ईस्वी में हुआ। कब हुआ? 1980 ईस्वी में। और 1885 ईस्वी में आपका राष्ट्र कांग्रेस का हुआ था, समझ गए, कांग्रेस का, याद रखिएगा कांग्रेस का। अगला यहाँ प्रश्न देखिए बारह नंबर, काफी इंपॉर्टेंट है, बारह नंबर की आपके बिहार से है। बिहार में कितने अनुमंडल है बताइए। बिहार में कितने जिले अगर पूछे, अगर आपसे पूछ दे कि जिले कितने हैं तो अड़तीस, ये मालूम होना चाहिए। और यहाँ पर अनुमंडल पूछा है, ऑप्शन तीन सौ तैंतालीस, एक सौ चालीस, एक सौ तैंतालीस, एक सौ एक, बताइए कितने हैं। तो बिहार में जो है अनुमंडलों की संख्या जो है एक सौ एक है। कितना है? एक सौ एक, याद रखिएगा, समझ गए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं तो यहाँ देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर तेरह नंबर, काफी इंपॉर्टेंट ये भी है, यूरेनस के कितने उपग्रह हैं बताइए। ऑप्शन में यहाँ पर अट्ठाईस है, अठारह है, सत्ताईस है, दस है। यूरेनस के कितने उपग्रह हैं मुझे बताएं। देखिए तो मैं आपको बता दूं कि यूरेनस जो आपका ग्रह है उसका जो है टोटल सत्ताईस उपग्रह है। कितने हैं? सत्ताईस, याद रखिएगा। अगला यहाँ प्रश्न आपका है चौदह नंबर, काफी इंपॉर्टेंट, कार्ल मार्क्स निम्नलिखित में से किस देश के निवासी थे बताइए। नॉर्वे, कनाडा, जर्मनी, चीन। अभी मैंने यह प्रश्न ऊपर आपको बताया है कि दास कैपिटल के लेखक कौन है? कार्ल मार्क्स, जो कि जर्मनी के रहने वाले थे। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, समझ गए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं तो यहाँ देखिए काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पंद्रह नंबर प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछा गया था कि साइमन कमीशन का गठन कब किया गया था। साइमन कमीशन का गठन कब किया गया था, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न। यहाँ पर ऑप्शन है उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ सत्ताईस, उन्नीस सौ चौवन। बताइए साइमन कमीशन का गठन जो है 1927 ईस्वी में किया गया था। याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ट्रिपल स्टार इसको लगा लीजिए, समझ गए। साइमन कमीशन का गठन 1927 ईस्वी में किया गया था। अगला यहाँ प्रश्न आपका है 16 नंबर, ये भी इंपॉर्टेंट है कि स्कॉटलैंड की राष्ट्रीय खेल क्या है। यहाँ पर ऑप्शन आपका cricket, rugby football, badminton, kabaddi. बताइए, तो स्कॉटलैंड का जो राष्ट्रीय खेल है वो आपका जो है रग्बी फुटबॉल है। क्या है? रग्बी फुटबॉल। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन आपका बी, समझ रहे हैं। अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट, प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? मतलब कि ऐसा कौन सा व्यक्ति थे जो गैर कांग्रेसी प्रथम प्रधानमंत्री बने थे? ऑप्शन यहाँ पर देखिए, मोरारजी देसाई, पंडित जवाहरलाल नेहरू, अटल बिहारी वाजपेयी, सरदार वल्लभ भाई पटेल। बताइए प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? तो मैं आपको बता दूं कि प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री जो थे वो आपके मोरारजी देसाई थे। कौन थे? मोरारजी देसाई। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। आप सभी लोगों से निवेदन है, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, समझ रहे हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर आप देखिए उन्नीस अठारह नंबर, स्वराज पार्टी का गठन कब किया गया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट, ट्रिपल स्टार लगाइए इस प्रश्न पर, प्रीवियस ईयर पूछा हुआ एग्जाम में है कि स्वराज पार्टी का गठन कब किया गया था। यहाँ पर ऑप्शन आपका है 1923, 1919, 1918, 1922। बताइए स्वराज पार्टी की गठन जो है 1923 ईस्वी में किया गया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, समझ रहे हैं। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए 19 नंबर यहाँ पर प्रश्न, ये भी आपका प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है। अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच की सामान्य समय अवधि कितनी होती है, अवधि काल कितनी होती है बताएं। मतलब कि जो सामान्य आपका अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच होता है उसका समय काल कितना होता है? 90 मिनट, 70 मिनट, 35 मिनट, 45 मिनट। तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच की सामान्य समय अवधि काल जो होता है वो आपका जो है 90 मिनट का होता है। कितना मिनट का होता है? 90 मिनट का होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, समझ गए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर देखिए 20 नंबर प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी कि राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है। यहाँ पर ऑप्शन आपका है 19 जनवरी, 29 अगस्त, 17 दिसंबर, 15 अप्रैल। बताइए राष्ट्रीय खेल दिवस जो है प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो मैं आपको बता दूं कि राष्ट्रीय खेल दिवस जो है प्रतिवर्ष आपके जो है 29 अगस्त को मनाया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। तो इसका समझ में आ गया होगा। तो टोटल आपका यह सेट जो है जीके का 8 कंप्लीट होता है। तो आप सभी लोग कमेंट करके मुझे बताइए कि आपके ये 20 प्रश्न में से कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए सेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।